Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को क्लास एट की हिंदी किताब भाषा मंजरी का चैप्टर नंबर वन pushp ki abhilasha का ऑब्जेक्टिव टाइप का क्वेश्चन आंसर करवाने वाला हूं। अगर आप लोगों ने अच्छे पूर्वक इस वीडियो को देख लिया तो आपके सारे ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आंसर के डाउट क्लियर हो जाएंगे और आप लोग इस अगर इस कविता से अगर सवाल पूछते हैं तो आप लोग अच्छे पूर्वक से इसका सॉल्यूशन कर पाएंगे और आप लोग अपने आंसर सही कर पाएंगे। ठीक है, तो pushp ki abhilasha, pushp ki abhilasha के जो कवि हैं वह है माखनलाल चतुर्वेदी। ओके, या बहुविकल्पीय प्रश्न उत्तर है, ये आप ध्यान रखेंगे। इनमें से जो चार ऑप्शन दिए गए हैं वह आपका एक सही हो जाएगा। ठीक है, तो क्वेश्चन नंबर वन है आपका, pushp ki abhilasha शीर्षक कविता के कवि हैं। तो ऑप्शन नंबर वन आपका राइट हो जाएगा, माखनलाल चतुर्वेदी pushp ki abhilasha शीर्षक के कवि हैं। क्वेश्चन नंबर दो है, pushp ki abhilasha शीर्षक कविता में पुष्प किसके प्रति समर्पित है? तो मातृभूमि और वीरों के प्रति समर्पित है। ऑप्शन नंबर वन आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थ्री, पुष्प क्या नहीं चाहता है? तो पुष्प जो है वह देवताओं के सिर पर चढ़ाया जाऊं यह नहीं चाहता है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट है। क्वेश्चन नंबर फोर, सुरबाला का समानार्थी शब्द निम्न में से क्या होगा? तो सुरबाला का जो समानार्थी शब्द है वह देवकन्या है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। दोस्तों एक बात और आप लोग ध्यान रखिएगा कि कितने आंसर आप सही कर पा रहे हैं, या कमेंट बॉक्स पे आप लोग ज़रूर कमेंट करके बताइएगा कि आप लोगों ने कितने आंसर सही किए और कितने गलत किए। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फाइव है, pushp ki abhilasha किस प्रकार की रचना है? तो पुष्प की जो अभिलाषा चैप्टर है वह देश प्रेम है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स, pushp ki abhilasha kavita में पुष्प की क्या इच्छा है? तो जो पुष्प की इच्छा है वह मातृभूमि के वीर सपूतों के पथ पर बिछना चाहता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवन, देवकन्या के गहनों में कौन गुथना नहीं चाहता है? तो ऑप्शन नंबर डी आपका पुष्प हो जाएगा, वह गुथना नहीं चाहता है। ठीक है, यहाँ पर करेक्शन है ऑप्शन में, यहाँ डी होना चाहिए था, यहाँ सी टाइप हो गया। ओके, क्वेश्चन नंबर एट, प्रेमिका को कौन ललचाना नहीं चाहता है? तो प्रेमिका को पुष्प ललचाना नहीं चाहता है। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने का क्या अर्थ है? तो मातृभूमि पर शीश चढ़ाने का अर्थ है देश के लिए कुर्बान होना। ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। ओके, क्वेश्चन नंबर टेन, भाषा मंजरी पाठ्यपुस्तक में माखनलाल चतुर्वेदी द्वारा रचित पाठ का नाम क्या है? तो हम लोग जानते हैं इसका ऑप्शन नंबर ये सही हो जाएगा, pushp ki abhilasha. ठीक है, चलिए हम लोग चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि वन माली का क्या अर्थ होता है? तो वन माली का अर्थ होता है वन का माली। ओके, ऑप्शन नंबर ये आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है, चाह नहीं सुरबाला के गहनों में गूथा जाऊं। ओके, यह पंक्ति किस कविता से ली गई है? तो यह पंक्ति जो है वह पुष्प की अभिलाषा से ली गई है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, pushp ki abhilasha हिंदी साहित्य की कौन सी विधा है? तो यह pushp ki abhilasha हिंदी साहित्य की कविता है। ओके, ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, निम्नलिखित में पुष्प का पर्यायवाची शब्द है। तो ये, ये जो चारों ऑप्शन में आपका ऑप्शन नंबर बी राइट हो जाएगा। सुमन जो है वह पुष्प का पर्यायवाची शब्द है। ओके, क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, पुष्प का पर्यायवाची शब्द नहीं होगा। तो पुष्प का जो पर्यायवाची शब्द नहीं होगा, ऑप्शन नंबर डी शहद नहीं होगा। ओके, क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन, मुझे तोड़ लेना वनमाली उस खाली जगह पर देना फेंक रिक्त स्थान भरें। तो इस कविता को जब आप अच्छे तरीके से पढ़िएगा तो आपको पता चलेगा कि इस खाली जगह पे पथ आ जाएगा। ओके, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। यानी क्या आ जाएगा, इस सेंटेंस को पूरा पढ़ेंगे तो मुझे तोड़ लेना वनमाली उस पथ पर फेंक देना फेंक। ओके, यानी मुझे तोड़ लेना मुझे अपनी डालियों से और उस पथ पर देना फेंक। ओके, क्वेश्चन नंबर सेवनटीन है कि मातृभूमि पर खाली जगह चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर ये आपका सही हो जाएगा, शीश। यानी इस पूरा सेंटेंस को पढ़िए, मातृभूमि पर शीश चढ़ाने जिस पथ जाए वीर अनेक। ठीक है, क्वेश्चन नंबर एटीन, अभिलाषा का समानार्थी शब्द है। अभिलाषा का मतलब क्या होता है? इच्छा, कामना, लालसा। ओके, तो आपका इसमें क्या है, कामना। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर वन आपका सही हो जाएगा। अभिलाषा का पर्यायवाची शब्द नहीं होगा, तो अभिलाषा का जो पर्यायवाची शब्द है वह अभिमान नहीं होगा। ये तीनों ऑप्शन इसके आ, हो जाएंगे, यानी लालसा, चाह, आकांक्षा, अभिलाषा का पर्यायवाची शब्द है। इसका ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी, चाह नहीं सम्राटों के शव पर हे हरि डाला जाऊं, पंक्ति किस कविता की है? तो यह जो पंक्ति है वह pushp ki abhilasha है। ओके, तो ऑप्शन नंबर बी आपका राइट आंसर हो जाएगा, pushp ki abhilasha. Question number twenty one, शीश का तद्भव रूप क्या होगा? तो शीश का तद्भव रूप सिर होता है। ऑप्शन नंबर ए आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, वनमाली में प्रयुक्त समास कौन सा है? तो वनमाली में जो समास जो प्रयुक्त हुई है वह तद्भव समास प्रयुक्त हुई है। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, वनमाली का समास विग्रह निम्नलिखित में से कौन सा होगा? तो वनमाली का जब आप समास विग्रह करेंगे तो हो जाएगा वन का माली। ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, फूल किसके सिर पर चढ़कर इठलाना नहीं चाहता है? तो इस कविता को जब आप अच्छे तरीके से पढ़ेंगे तो जो पुष्प है वह देवों के सिर पर चढ़ के इठलाना नहीं चाहता है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, पुष्प अपनी अभिलाषा किसे बता रहा है? तो जो पुष्प है वह अपनी अभिलाषा वनमाली को बता रहा है। ऑप्शन नंबर सी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सिक्स, pushp ki abhilasha क्या है? तो पुष्प की जो अभिलाषा है वह मातृभूमि के वीर सपूतों के पथ पर बिछ जाना उसकी इच्छा, कामना या चाह है, अभिलाषा है। ऑप्शन नंबर डी आपका राइट हो जाएगा। सही वर्तनी की पहचान करें। देखिए मातृभूमि तो सब एक जैसा लिखा हुआ है, लेकिन इसका सही वर्तनी जो होगा वह ऑप्शन नंबर सी आपका होगा मातृभूमि। ओके, ध्यान रखेंगे। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट है, सुरबाला का अर्थ है। तो सुरबाला का अर्थ होता है अप्सरा, यानी बहुत ही सुंदर महिला को हम लोग उसे सुरबाला कहेंगे या तो अप्सरा कहेंगे। ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन, जैसे फलों का राजा आम और जंगल का राजा शेर है, उसी प्रकार जो है और फूलों का राजा कौन है? तो फूलों का राजा गुलाब होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी आपका राइट हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर थर्टी, मुझे तोड़ लेना वनमाली वाक्य में मुझे कौन सा सर्वनाम है? यानी मुझे जो है वह कौन सा सर्वनाम है? तो ऑप्शन इसका जो हो जाएगा वह पुरुषवाचक सर्वनाम है या तो उत्तम पुरुषवाचक कह सकते हैं। ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। अब दोस्तों आप लोगों का बारी है कि आप लोग कितने आंसर को सही किए हैं, या कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट कर देंगे और मुझे बताएंगे कि आप लोगों ने कितने सही किए हुए हैं। ठीक है, मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। आपका चैप्टर नंबर टू में आप अवेलेबल होगा, आप लोग आराम से उसे देख सकते हैं। और बहुत सारे जितने भी ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं सभी चैप्टरों का, वह भी मैं आप लोगों को सॉल्यूशन करवा रहा हूँ। तो इस वीडियो को शेयर करें अपने दोस्तों में और उन्हें बताएं कि यहाँ पर इस सब चीज़ों का अवेलेबल करवाया जा रहा है और अपने एग्जाम की अच्छे से अच्छे तरीक़ा से तैयारी करें। जय हिंद, जय भारत, जय झारखंड।